पादप तथा जन्तु कोशिका. पादप तथा जन्तु दोनों सजेव हैं, किन्तो उनकी आंतरिक सनरचना बिलकुल भिन्ध होती है. क्या तुम बता सकते हो कि ऐसा क्यों होता है? मैं एक मुख्य अंदर ये जानती हूँ कि पौधे स्वपोशी होते हैं, अर्थाद वे हरित, लवक यानि क्लोरोप्लास्ट की सहायता से सूरे के प्रकाश, काबन डाय ऑकसाइट तथा जल की उपस्थती में अपना भोजन स्वेम बना सकते हैं. वे एक ही स्थान पर रहते है इसलिए पौधों में इस प्रकार के उतक पाय जाते हैं, जो कि उन्हें मजबूती प्रदान कर सके. उनमें से कुछ मृत उतक होते हैं, जो कि यांतरिक मजबूती प्रदान करते हैं. हाँ, मैं जानती हूँ कि जन्तु पर पूशी होते हैं, तथा भोजन, साथी, तथा गूमना पड़ता है। इसलिए उन्हें पौधों की तुलना में अधिक उर्जा की आवश्यक्ता होती है। इस कारण से जन्तों की अधिक तर उतक चीवित होते हैं। गठन अधिक विशेशिक्रित होता है।